Mobile phone हमारी दिनचर्या का अभिन्न हिस्सा बन गए हैं। हम इनका उपयोग केवल संचार के लिए नहीं बल्कि मनोरंजन, जानकारी और बहुत से अन्य कार्यों के लिए भी करते हैं। लेकिन क्या आप भी सोते समय अपना Mobile phone सिरहाने रखकर सोते हैं? अगर हाँ, तो ये खबर आपकी नींद उड़ा सकती है। दरअसल AIIMS के प्रसिद्ध psychiatrist डॉक्टर Satish Kumar ने local अठारह की टीम से बातचीत करते वक्त बताया कि वो पिछले पाँच सालों से लोगों का इलाज करते आ रहे हैं। उनका कहना है कि यह Mobile phone सिरहाने रखकर सोने की आदत आपकी सेहत के लिए काफ़ी खतरनाक साबित हो सकती है। तो चलिए उनसे बात करते हैं और जानते हैं कि Mobile phone सिरहाने रखकर सोने से हमारी सेहत पर क्या बुरा असर पड़ता है।
आ, सर आपका नाम क्या है?
जी, मेरा नाम डॉक्टर Satish Kumar हुआ। मैंने दो हज़ार छह में एम बी बी एस की स्टडी करी है। उसके बाद साइकियाट्री में एक साल की रेसिडेंसी करी है। उसके बाद दो हज़ार पंद्रह में एम से एम डी साइकियाट्री दो हज़ार अठारह में कंप्लीट करके दो हज़ार उन्नीस से मैं प्राइवेट कंसल्टेंट psychiatrist के रूप में वर्क कर रहा हूँ। मेरी
अच्छा, तो मतलब आपको ये क्लिनिक रन करते करते कितना टाइम हो गया?
मुझे यह क्लिनिक रन करते करते करीब पाँच साल हो गए हैं।
अच्छा, तो क्लि- अ, जैसे कि आपने बताया कि दो क्लिनिक आप रन करते हैं।
जी हाँ, बिल्कुल, दो क्लिनिक है, एक लाजपत नगर और दूसरी नोएडा सेक्टर चौवालीस।
अच्छा, तो सर बेसिकली जैसे कि आपने बताया कि आपको पाँच साल हो गए हैं इस फील्ड में, तो अ, जैसे कि सर आज ना आजकल एक बहुत कॉमन चीज़ देखी जा रही है कि जैसे हमारे युवा हो गए, तो वो Phone का यूज़ तो बहुत ज़्यादा करते ही हैं, वो तो है ही एक खतरा, लेकिन उसके साथ साथ वो क्या करते हैं कि Phone का यूज़ करने के बाद जब देर रात तक उन्हें नींद आती है तो वो अपने पिलो के नीचे या अपने सर के नीचे रखकर Phone सो जाते हैं। तो उससे होने वाले कुछ जो खतरे वो बताइए, और ऐसा क्यों होता है, Phone Phone से ऐसी कौन सी रेडिएशन वगैरह जो निकलती है उन उसके बारे में आप थोड़ा सा एक्सप्लेन करिए।
अ, सबसे पहले तो मैं ये कहना चाहूँगा कि आज के समय में मोबाइल हमारी दिनचर्या का वो अभिन्न अंग बन चुका है जैसे जिसे हम अलग नहीं कर सकते। जैसे चीनी को पानी में मिला दो तो उसके बाद उसे सेपरेट करना मुश्किल है, ठीक वैसे ही आज के युवा और लोग जो है इसमें काफ़ी हद तक इंडल्ज हो चुके हैं और दिन से रात तक वो स्क्रॉल करते रहते हैं, रात रात हो जाती है।
मुश्किल है।
जो सबसे इमीडिएट खतरा है वो है एक्सप्लोजन का। आप देखते हैं कि आजकल बम भी बन चुकी है मोबाइल। जब आप पिलो के नीचे रखते हैं, होता है क्या है, रात भर आप स्क्रॉल करते हैं, फिर आपकी बैटरी जो होती है पाँच परसेंट के आसपास पहुंचती है, तो आप चार्ज में लगाकर पिलो के पास में रख देते हैं, क्योंकि आप कोई भी नोटिफिकेशन मिस करना नहीं चाहते।
हम्म।
आपके मोबाइल पर अलार्म सिस्टम लगी होती है, वो भी आप मिस करना नहीं चाहते, तो इससे फटने के खतरे बढ़ जाते हैं।
हम्म।
यह प्रमुख चीज़ है जिस पर हमें सबसे गंभीरता से ध्यान देना चाहिए। दूसरा जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है उसके रेडिएशंस है ना। चूँकि यह एक उपकरण है जो कि Electromagnetic radiations रिलीज़ करते हैं। यह रेडिएशन जो होते हैं वो रेडियो फ्रिक्वेंसी के रूप में होते हैं। यह रेडियो फ्रिक्वेंसी हालांकि यह नॉन आयोनाइजिंग होती है। आयोनाइजिंग कहते हैं जैसे एक्सरे, गामा रे, जो कि हमारे सेल्स को ज़्यादा डैमेज करते हैं। यह जो सेल रेडिएशंस होते हैं यह हीट प्रोड्यूसिंग रेडिएशंस होते हैं। यह रेडिएशंस रेडियो फ्रिक्वेंसी तीन बातों पर डिपेंड करता है। एक, आप कितने नज़दीक हैं मोबाइल से, दूसरा कितने समय तक मोबाइल के पास रहे हैं, और तीसरा बेस स्टेशन या मोबाइल टावर से कितनी दूरी है।
हम्म।
तो जब आप ओपन स्पेस में होते हैं तो मोबाइल टावर से कनेक्शंस जो होते हैं बहुत ही आसानी से मिल जाती है। तो हमारी मोबाइल जो होती है वो कम रेडियो फ्रिक्वेंसी का इस्तेमाल करती है। जैसे आप रूम बंद करते हैं, पिलो के नीचे रखते हैं, तो वो सिग्नल गेन करने के लिए ज़्यादा रेडियो फ्रिक्वेंसी का इस्तेमाल करती है, जिसके कारण रेडिएशंस के एक्सपोजर के खतरे बढ़ जाते हैं। अगर हम बात करें तो दो हज़ार ग्यारह में डब्ल्यू एच ओ ने एक वार्मिंग एडवाइजरी दी थी कि इससे ग्लायोमा होने के खतरे बढ़ जाते हैं, खासकर बच्चों में। ग्लायोमा एक ब्रेन ट्यूमर है, जो बच्चे जहाँ की ब्रेन सेल्स डेवलप कर रहे होते हैं, प्लस उनके जो स्कल्स होते हैं वो काफ़ी इमेच्योर होते हैं, तो उनमें इनकी खतरे खतरा होने की संभावना या ट्यूमर होने की संभावना काफ़ी मानी गई है।
ओके। हम्म।
लेकिन बहुत सारे स्टडीज़ अभी और भी चाहिए इसको one to one correlation gain करने के लिए।
ओके। तो सर अगर मैं बात करूँ कि इससे बचा कैसे जा सकता है?
बिल्कुल।
हम्म।
आ, और दो तीन और साइकोलॉजिकल चीज़ें वो भी मैं बता देता हूँ। अनिद्रा, फटीग, थकान सा रहना, कंसंट्रेशन की कमी, ये सारी चीज़ें जो है इनके रेडिएशंस और इनके ब्लू रेज के कारण भी होते हैं।
मतलब ये जो लक्षण है वो हमें अपनी बॉडी में दिखेंगे?
बिल्कुल दिखेंगे।
अच्छा।
तो बचाव की बात करें तो काफ़ी सरल है कि जब भी आप मोबाइल यूज करते हैं और समय होने पर मोबाइल को या तो स्विच ऑफ कर दें या एयरप्लेन मोड में रखें और अपने से दूर रखें।
अच्छा, कितनी दूरी पर हमें अपने से Phone रखना चाहिए?
हालांकि इसकी कोई स्पेसिफिक गाइडलाइन नहीं है, लेकिन कहते हैं एक मीटर या उससे ऊपर की दूरी पर रखनी चाहिए।
हाँ। अच्छा।
ठीक है, यह आपसे जितना दूर हो उतना ही बेहतर।
तो सर अगर जैसे कि मैं बात करूँ कि Phone अ, कई लोग जैसे तकिया के नीचे रखने से और भी कोई अ, चीज़ें होती हैं जो हमारी बॉडी में, मान लीजिए अगर फटना ना हो तो फिर कुछ कुछ चीज़ें जो कॉमन प्रॉब्लम हमें अपनी बॉडी में दिखने लगे कि हाँ उस वजह से ही हो रही है।
बिल्कुल, जैसे मैंने बताया कि इसके जो इमीडिएट इफेक्ट होते हैं वो साइकोलॉजिकल इफेक्ट ज़्यादा होते हैं, क्योंकि इसके रेडिएशन से हमारी ब्रेन की मेलाटोनिन और सर्काडियन रिद्म जो होती है वो डिस्टर्ब्ड होती है, जिसके कारण स्लीप अवेक साइकिल आपका डिस्टर्ब होना स्वाभाविक है।
हम्म। अच्छा। हम्म।
आप देर रात तक जगे रहते हैं और देर सुबह लेट तक आप सोए रहते हैं, जिसके कारण आपकी ब्रेन जो होती है वो दिन भर हैवी सी फीलिंग, मतलब भारीपन सा सर में होना, किसी भी काम में फोकस ना होना, याददाश्त कम होना, चीज़ें भूल जाना और चिड़चिड़ाहट, यह भी एक कॉमन सिम्टम है।
सोते हैं।
यह सारे साइकोलॉजिकल सिस्टम काफ़ी सिम्टम्स काफ़ी कॉमन है इस तरह के एक्सेसिव मोबाइल यूज़ या फिर आप पास में मोबाइल का इस्तेमाल करते हैं तो।
Akanksha Dikshit, local eighteen, Delhi.